आज हम आपको बता रहे हैं HP-Z Ink Advantage 36-35 प्रोब्लम क्या आ रहा है इसमें इन प्रोब्लम प्रोब्लम तो यह कैरेज आपका कार्टेज डिटेक्ट नहीं होता है बंदेने में इसमें दो कार्टेज लगा के देख लिए हैं फिर भी हमारा प्रोब्लम से होता है प्रोब्लम क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें क्या हो रहा है कि हमारी कार्टेज डिटेक्ट नहीं हो रही है हम नहीं कार्टेज भी लगा रहे है उसमें भी सेम प्रोब्लम क्या आ रहा है कि हमारी कार्टेज डिटेक्ट नहीं हो रही है तो उस कंडिशन में क वो में उस्टों में क्राब होंता हैं प्सक्रम को यह कारटेज कोाइन मैं मैं अब है आप यह लगभी सीवह चाहिएन इसको की ऐलाइन यह एक इस किस यह है इस्टेबल हो जाती है, अधर्वाइस यह कार्टेज जदी डिटेक्ट नहीं हो रहा है, तो हमारी कार्टेज डिटेक्ट नहीं हो रही है, यह लाइक बिलिंग करती रहेगी, कि आपकी कार्टेज डिटेक्ट नहीं हो रही है, अभी हम आपको कैरेज का दिखाएंगे, कि यह खोले हुए हैं इस्कूरूप उसके बाद हम इसको उपर के पैनल को खौल देखते हैं यह पैनल खौलने के बाद यह इसका कार्ड होता है यह वाई-फाई में प्रिंटर होता है कि कैरेज होती है मैं आपको दिखा देता हूँ यह कैरेज है हम इसको चैंज करेंगे यह मैं कैरेज फिट कर रहा हूँ इसमें इसमें लोक होते हैं यह लोक में फिट होती है कैरेज यह मैं इसमें रहा हूँ भड़ोदेज पर रहा हूँ रख रहा हूँ यह हमने कैरेज फिट कर गया है इसमें कर गया है इस परकार यह हमने काकेरे सेक कर दिया है और हम आपको इसमें कार्टेज लगा के चेक करा के दिखाएंगे आपको इसके बाद आप देखाएंगे डिस्पले करो वीडियो के स्टार्टिंग में आपने देखा हमारी लाइट बिलिंग हो रही थी अभी हमारी लाइट इस टेबल है तो इस परकार केरे चेंज करने के बाद हमारे मसीन ओके होगी है और आजकल आप 혀ऽधान भी रहे आजकल क्या करते हैं बंदे है की एक वेbसाइट बना लेते हैं और आपको आप उन्हें घर पे बुला लेते हैं, वो प्रिंटर वगएरा लेके चले जाते हैं, फिर कहीं कहीं दिनों बाद दे करते हैं, या नहीं भी दे जाते हैं, तो इस उससे भी आप साफधान रहें, इस तरह का भी आजकल बहुत ही फ्रोड हो रहा है मार्किट में, त प्रणियोंग